जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। दुनिया भर में जितनी भी चीज़ें होती हैं उनमें से आधी से ज़्यादा अजीब व गरीब चीज़ें चाइना, जापान जैसे देशों से ही निकल कर आती हैं। अब अजीब चीज़ों से मेरा मतलब ख़तरनाक से नहीं है, अजीब चीज़ों से मेरा मतलब ऐसी चीज़ों से है जिनको कि सुनकर या देखकर या समझकर आप अपना सिर खुजाने के लिए मजबूर हो जाएंगे। अभी तक आप लोगों ने कई सारी चीज़ों के बारे में सुना होगा जिनको कि आप किराए पर ले सकते हैं, जैसे कि किराए पर कमरा, दुकान, घर, फ्लैट, गाड़ी, सब कुछ, इवन बस, ट्रक तक आपको किराए पर मिल जाएगा। और बहुत सारे लोगों से आपने इस बारे में सुना भी होगा और किराए पर इन चीज़ों को इस्तेमाल भी किया ही होगा। लेकिन क्या आपने कभी किसी गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड को हायर करने के बारे में सुना है, वो भी किराए पर? हैरान ना हो, चीन में इन दिनों किराए की गर्लफ्रेंड बनने का चलन चल निकला है। दरअसल पाँच साल पहले चीन से एक खबर ने जोर पकड़ा था कि हुआन शहर में एक शॉपिंग सेंटर ने पंद्रह लड़कियों को किराए पर उपलब्ध कराया है। वाइटलिटी सिटी शॉपिंग कॉम्प्लेक्स के मेन गेट पर कई लड़कियां आपको खड़ी मिल जाएंगी। इनमें से जिसे चाहे सेलेक्ट किया जा सकता है और बदले में इसके लिए शुरुआती तौर पर 13.7 युआन चुकाने होंगे। हायर करने के बाद उसके साथ आप शॉपिंग कर सकते हैं, लंच कर सकते हैं, डिनर कर सकते हैं। बस इसके लिए एक शर्त माननी पड़ती है कि उस लड़की को टच नहीं कर सकते। इस शॉपिंग सेंटर का उस समय दावा था कि ये अगले साल का सबसे बड़ा शॉपिंग ट्रेंड बनेगा। चीन में आज उसका दावा सच में हकीकत बनता जा रहा है। दरअसल हाल ही में एक चीनी अखबार के रिपोर्टर ने गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड को किराए पर देने वाले इस काम की असलियत जानने के लिए इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टिंग की। पत्रकार ने एक वेबसाइट पर फेक अकाउंट बनाया और गर्लफ्रेंड किराए पर लेने की डिमांड की। इसके बाद सोशल मीडिया पर उनतीस साल की ग्रेजुएट ने उससे संपर्क किया। महिला ने कहा कि उसकी डेली फीस हज़ार युआन मतलब करीब करीब ग्यारह हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये होगी। इसके अलावा किसी तरह की यात्रा या व्यवहार के लिए उसको एक्स्ट्रा पैसे देने पड़ेंगे। महिला ने कहा कि उसकी फोटो देखने के लिए रिपोर्टर को बीस युआन मतलब करीब करीब दो सौ चालीस रुपये का भुगतान करना पड़ेगा। रिपोर्टर राजी भी हो गया और कुछ समय बाद महिला गर्लफ्रेंड के रूप में उससे मिलने के लिए जियांगसू प्रांत में नानजिंग आ गई। साउथ चाइना मॉर्निंग पोस्ट के अनुसार महिला ने कहा कि उसके पास एक वाइट कॉलर वर्कर के रूप में फुल टाइम जॉब है, जिसमें उसे करीब करीब साठ हज़ार रुपये सैलरी मिलती है। उसने कहा कि वो सिर्फ अपने खाली समय में किराए की गर्लफ्रेंड के रूप में काम करती है। आमतौर पर छुट्टियों के दौरान इसकी डिमांड बढ़ जाती है। महिला ने कहा कि लूनर न्यू ईयर में day holiday, dragon boat festival और नेशनल डे हॉलीडे पूरी तरह बुक हो चुके हैं। उन दिनों का किराया तीस हज़ार रुपये तक है। उसने बताया कि कई बार मुझे एक दिन में एक से ज़्यादा ऑर्डर भी मिल जाते हैं। चीन में इन दिनों ये एक आम बात बन चुकी है। युवा लोगों को उनके माता-पिता या फिर परिवार के अन्य सदस्य जबरन ब्लाइंड डेट पर भेजते हैं। महिला ने कहा कि अगर वो व्यस्त होती है तो अपने ग्राहकों को अन्य महिलाओं से मिलवा देती। इसी तरह जापान में लोगों के पास वक्त बिताने के लिए भी व्यक्ति को हायर करना पड़ता है। यहाँ सूडो मतलब कि फेक बॉयफ्रेंड बनाने के लिए जापानी लड़कियां एक घंटे के लिए किराए के बॉयफ्रेंड को पाँच हज़ार जापानी येन मतलब करीब इकतीस सौ छप्पन रुपये तक रेंट दे रही।
जापान की सोनी प्राइम नाम की कंपनी ने 2011 में इस तरह की सर्विस शुरू करी थी। इसमें अलग काम का अलग रेट तय किया गया था। कंपनी सात घंटे की सर्विस के लिए करीब करीब उन्नीस हज़ार रुपये, आठ घंटे की सर्विस के लिए बीस हज़ार रुपये, बारह घंटे की सर्विस के लिए तीस हज़ार रुपये तक चार्ज करती। इसमें कस्टमर केवल भाड़े के बॉयफ्रेंड की बाहों में सो सकती। चीन और जापान दोनों देशों में लड़के लड़कियां इसे फुल टाइम जॉब के तौर पर लेने लगे हैं। एशिया के इन दोनों देशों के अलावा ये ट्रेंड भारत में भी पॉपुलर होता जा रहा है। 2022 में बेंगलुरु के लोगों के लिए मोहित चूरीवाला और आदित्य लुखियानी ने द बेटर डेट नाम से ऐप शुरू किया। इसकी सर्विस भी किराए पर बॉयफ्रेंड मुहैया कराने की है। इसी तरह टॉय बॉय नाम का पोर्टल भी बेंगलुरु में चल रहा है। ऐप डाउनलोड करने के बाद फ़ोन पर लड़कों की प्रोफाइल डिस्प्ले होने लगती है। पिछले वैलेंटाइंस डे के मौके पर इन ऐप पर यूथ की एक्टिविटी में तेज़ी देखी गई थी। तो हो सकता है भाई आने वाले दिनों में आपको इंडिया में इस तरह की और भी ज़्यादा एप्लीकेशंस में डेवलपमेंट होता हुआ मिले। लेकिन क्योंकि ये भारत है तो इसीलिए एक बड़ी पॉसिबिलिटी ये भी है कि यहाँ पर गवर्नमेंट इंटरवीन कर दे अगर इस तरह के मैटर्स बढ़ते हैं तो। लेकिन आप मुझे बताइए comment सेक्शन में लिख के कि क्या भारत में ऐसी सर्विस अगर धड़ल्ले से शुरू हो जाती है तो क्या आप उसका फ़ायदा उठाना चाहेंगे? मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।